नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे जीके एंड जीएस का मैराथन ऑनलाइन टेस्ट, जो कि पूरे 200 क्वेश्चंस का होगा। तो सभी 200 क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है सभी एग्जाम्स के लिए। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व वन्य जीव कोष कब स्थापित किया गया था? ऑप्शन ए दे रखा है 1950, बी दे रखा है 1951, सी दे रखा है 1960, डी दे रखा है 1901। तो फटाफट से कमेंट करके इसका राइट आंसर बताना है, विश्व वन्य जीव कोष कब स्थापित किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 1961। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. चलिए अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस राज्य में पहले दिशा पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन ए दे रखा तेलंगाना, बी दे रखा आंध्र प्रदेश, सी दे रखा तमिलनाडु, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो किस राज्य में पहले दिशा पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस शासक ने सिंचाई कर लगाया था? इनमें से किस शासक ने सिंचाई कर लगाया था? ऑप्शन ए दे रखा मोहम्मद तुगलक, बी दे रखा फिरोज तुगलक, सी दे रखा अलाउद्दीन खिलजी, डी दे रखा सिकंदर लोदी। तो किस शासक ने सिंचाई कर लगाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फिरोज तुगलक ने सिंचाई कर लगाया था। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा बिहार, बिहार में सेवा का अधिकार किस वर्ष लागू किया हुआ था? किस वर्ष लागू हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन दे रखा 2011 में, बी दे रखा 2012 में, सी दे रखा 1980 में, डी दे रखा है 1999 में। तो राइट आंसर क्या होगा? बिहार में सेवा का अधिकार किस वर्ष लागू हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 15 अगस्त 2011 को लागू हुआ था। कब हुआ था? 15 अगस्त 2011 को। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। कब लागू हुआ था? 15 अगस्त 2011 को। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता प्राप्त है? वस्तु मुद्रा को, साख मुद्रा को, पत्र मुद्रा को या चेक को? तो हमारे देश में किस मुद्रा को वैधानिक मान्यता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पत्र मुद्रा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, विश्व अस्थमा दिवस 2021 का विषय क्या है? ऑप्शन ए दे रखा है स्टॉप फॉर अस्थमा, बी दे रखा है अनकवरिंग अस्थमा मिसकंसेप्शन, सी दे रखा है एलर्जी विद अस्थमा, डी दे रखा है you can control your asthma. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
विश्व अस्थमा दिवस 2021 का विषय क्या था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा uncovering asthma misconception. Correct answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा प्रख्यात सांस्कृतिक केंद्र भारत भवन स्थित है, कहाँ स्थित है? लखनऊ में, भोपाल में, पटना में या इंदौर में? तो राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भोपाल में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण और आदि अलंकरण प्रदान किए जाते हैं? ऑप्शन ए दे रखा है आर्टिकल पंद्रह के तहत, बी दे रखा है आर्टिकल अठारह के तहत, सी दे रखा है आर्टिकल तेईस के तहत, डी दे रखा है अनुच्छेद बत्तीस के तहत। तो किस अनुच्छेद के प्रावधान के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद अठारह के तहत। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए अल्पतम उम्र क्या है? लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए कम से कम आयु क्या है? पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष, पैंतीस वर्ष या अठारह वर्ष? राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस वर्ष। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा मुस्लिम लीग ने पृथक निर्वाचक मंडल की मांग किस अधिवेशन में किए थे? ऑप्शन ए दे रखा नागपुर अधिवेशन, बी दे रखा लाहौर अधिवेशन, सी दे रखा कोलकाता अधिवेशन, डी दे रखा अमृतसर अधिवेशन। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अमृतसर अधिवेशन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सत्येंद्र नाथ सिन्हा, बी दे रखा दादाभाई नौरोजी, सी दे रखा सुरेंद्र नाथ बनर्जी, डी दे रखा इनमें से सभी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्येंद्र नाथ सिन्हा। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। दोस्तों अगला क्वेश्चन है स्वच्छ भारत अभियान कब प्रारंभ हुआ था? एक अप्रैल 2015 को, नौ दिसंबर 2014 को, दो अक्टूबर 2014 को, छब्बीस जनवरी 2015 को। तो स्वच्छ भारत भारत अभियान कब लागू हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो दोस्तों स्वच्छ भारत अभियान हुआ था दो अक्टूबर 2014 को शुरू हुआ था। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? त्वरण के, आवेग के, दाब के या बल के? तो संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बल के। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, इलाहाबाद की स्थापना के पश्चात बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किसने किया था? लॉर्ड कैनिंग ने, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, सी दे रखा है रॉबर्ट क्लाइव ने, डी दे रखा है लॉर्ड माउंटबेटन ने। तो इलाहाबाद की स्थापना के पश्चात पश्चात बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Robert Clive ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, गुरु गोविंद सिंह थे, गुरु गोविंद सिंह इनमें से क्या थे? ऑप्शन के आधार पर आंसर चुनना है। ऑप्शन दे रखा है सिखों के दसवें और अंतिम गुरु, बी दे रखा सिखों की आंतरिक काउंसिल खालसा पंथ के संस्थापक, सी दे रखा दसम ग्रंथ के रचयिता, डी दे रखा उपरोक्त सभी। तो इनमें से गुरु गोविंद सिंह क्या थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों सिखों के दसवें और अंतिम गुरु भी थे, सिखों के आंतरिक काउंसिलिंग खालसा पंथ के संस्थापक भी थे व दसम ग्रंथ के रचयिता भी थे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी थे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, अगला क्वेश्चन दे रखा है, भारतीय संविधान में सम्मिलित किस भाषा के लिए 2011 तक ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं दिया गया था? मराठी, सिंधी, हिंदी या गुजराती? राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंधी भाषा के लिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण क्या है? अविस्फीति की अवस्था, बी दे रखा है भारी उद्योग की अभिनति, सी दे रखा है कच्चे माल की कमी, डी दे रखा है अपर्याप्त उत्पाद क्षमता। तो संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण मुख्य क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अपर्याप्त उत्पाद क्षमता। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राष्ट्रकूल कालीन कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न में शामिल नहीं था, पंपे, पोन्न, रन्न या सायन। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सायन। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा चोल राज्य की राजधानी तंजोर को बनाने वाला कौन था? विजयालय, प्रांतक या प्रांतक, या डबल ऑप्शन है, प्रांतक फर्स्ट व प्रांतक सेकंड, डी दे रखा है राज, राजा फर्स्ट। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? चोल राज्य की राजधानी तंजोर को बनाने वाला कौन था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्यालय। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा यूरोपीय संघ में कितने देश है? सत्ताईस, सौ, अट्ठाईस या तीस। तो यूरोपीय संघ में कितने देश है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सत्ताईस। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है महासागरीय जल का तापमान लगभग कितना के बीच में रहता है? पाँच डिग्री से तैंतीस डिग्री, पचास डिग्री से पिचहत्तर डिग्री, सी दे रखा सौ डिग्री से ढाई सौ डिग्री, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो महासागरीय जल का तापमान लगभग कितना होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच डिग्री से तैंतीस डिग्री। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। दोस्तों अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है गुजरात के किस शासक को पराजित कर अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत में मिलाया था? राणा कुंभा, राणा राजा कर्ण, सी दे रखा महमूद बेगरा, डी दे रखा अहमद शाह। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा राजा कर्ण। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा थाइमीन की कमी से कौन सा रोग होता है? थाइमीन की कमी से इनमें से कौन सा रोग होता है? पेशियों की ऐंठन, किलोसिस, सिरोसिस या बेरी बेरी। तो थाइमीन की कमी से कौन सा रोग होता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा थाइमीन की कमी से होता है बेरी बेरी रोग। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा अनवर ये सुहेली नामक ग्रंथ किस भारतीय ग्रंथ का अनुवाद है? महाभारत का, पंचतंत्र का, आदि ग्रंथ का या रामायण का? तो अनवर ये सुहेली नामक ग्रंथ किस भारतीय ग्रंथ का अनुवाद है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा पंचतंत्र का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है गवर्नर जनरल के कार्यकारिणी में भारतीय सदस्यों को नियुक्त करने का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया था? ऑप्शन ए दे रखा इंडियन काउंसिल एक्ट उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ बानवे, बी दे रखा मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ, सी दे रखा इंडियन काउंसिल एक्ट उन्नीस सौ अट्ठावन, डी दे रखा भारत शासन अधिनियम अठारह सौ सतहत्तर। तो गवर्नर जनरल के कार्यकारिणी में भारतीय सदस्य को नियुक्त करने का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Morley Minto सुधार 1909 में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा मुगल काल में जिस मदरसे में मुस्लिम न्याय शास्त्र की पढ़ाई में विशिष्टता प्राप्त की वह कहाँ स्थित था? लखनऊ में, नई दिल्ली में, हैदराबाद में, इलाहाबाद में। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, सत्यपीर आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? सिकंदर शाह ने, अलाउद्दीन ने, सुल्तान मुजफ्फर शाह ने या सुल्तान नसीरुद्दीन शाह ने? तो राइट आंसर क्या होगा? सत्यपीर आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, आटाकामा अट्टाकामा मरुस्थल में किस खनिज का भंडार है जहां वर्षा का ना तो होना वरदान ही सिद्ध हुआ है? अट्टाकामा मरुस्थल में किस खनिज का भंडार है जहां वर्षा का ना होना वरदान ही सिद्ध हुआ है? ऑप्शन ए दे रखा है यूरेनियम, बी दे रखा है सल्फर डाइऑक्साइड, सी दे रखा है मैग्नीज, डी दे रखा है नाइट्रो नाइट्रेट। तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रेट का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, चांदी की ऊष्मीय चालकता तांबे की ऊष्मीय चालकता की अपेक्षा होती है, कम होती है, अधिक होती है, बराबर होती है, इनमें से कोई नहीं। तो चांदी की ऊष्मीय चालकता तांबे की ऊष्मीय चालकता की अपेक्षा होती है, कितनी होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिक होती है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा ब्रिक्स देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? अमेरिका में, चीन में, रूस में या फ्रांस में? तो ब्रिक्स देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा रूस में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से किसका मिलान गलत है? किसका मिलान इनमें से गलत है? नामदेव महाराष्ट्र, बी दे रखा चैतन्य बंगाल, सी दे रखा है नरसिंह मेहता गुजरात, डी दे रखा वल्लभाचार्य गुजरात। तो इनमें से कौन सा मिलान गलत, गलत को बताना है आपको। फटाफट से कमेंट करके बताइए कौन सा राइट आंसर होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वल्लभाचार्य गुजरात। ये क्या है? ये गलत कथन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा सिंतो धर्म किसके अन्य अनुयायियों का धर्म है? आओत्से, कुंग फुसु, जोरोस्टर, मिकादो। तो राइट आंसर क्या होगा? सिंतो धर्म किसके अनुयायियों का धर्म है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा मिकादो का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि के द्वारा समाप्त हुआ था? मंगलोर संधि, मद्रास संधि, श्रीरंगपट्टनम संधि या मैसूर सहायक संधि। तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा मंगलोर संधि। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मंगलोर संधि। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, कृषि में बेरोजगारी का स्वरूप देखने को मिलता है। ऑप्शन ए दे रखा है संरचनात्मक बेरोजगारी, बी दे रखा मौसमी बेरोजगारी, सी दे रखा है घर्षणात्मक बेरोजगारी, डी दे रखा है इनमें से सभी। तो कृषि में बेरोजगारी का स्वरूप देखने को मिलता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, अर्थात संरचनात्मक बेरोजगारी भी, मौसमी बेरोजगारी भी व घर्षणात्मक बेरोजगारी भी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, रोहिल्ला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? महाराष्ट्र में, मिजोरम में, उत्तराखंड में या हिमाचल प्रदेश में? तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा रो रोहिल्ला राष्ट्रीय उद्यान स्थित है हिमाचल प्रदेश में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस चोल शासक ने श्रीलंकाई शासक महेंद्र पंचम के समय में श्रीलंका पर आक्रमण कर उसकी राजधानी अनुराधापुर को नष्ट किया एवं उत्तरी श्रीलंका पर अधिकार कर लिया था? ऑप्शन ए दे रखा राज राजा फर्स्ट, बी दे रखा राजेंद्र फर्स्ट, सी दे रखा परांतक फर्स्ट, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो किस चोल शासक ने श्रीलंकाई शासक महेंद्र पंचम के समय में श्रीलंका पर आक्रमण कर उसकी राजधानी अनुराधापुरा से नष्ट किया और उसके बाद उत्तरी श्रीलंका पर अधिकार कर लिया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा परांतक फर्स्ट ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से, बास्केटबॉल से, क्रिकेट से या गोल्फ से? तो थॉमस कप है वह किस खेल से संबंधित है? राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बैडमिंटन से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, प्रार्थना समाज के संस्थापक थे आत्माराम पांडुरंग, बी दे रखा बाल गंगाधर तिलक, सी दे रखा एनी बेसेंट, डी दे रखा रास बिहारी घोष। तो प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आत्माराम पांडुरंग। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दे रखा सिक्कों में किस गुरु का जन्म पटना साहिब में हुआ था? गुरु नानक देव का, गुरु गोविंद सिंह का, गुरु तेग बहादुर का, डी दे रखा है गुरु अर्जुन देव का। तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिक्कों में किस गुरु का जन्म पटना साहिब में हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Guru Gobind Singh का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, काकतीय वंश का संस्थापक कौन था? ब्रजहस्त पंचांग, बी दे रखा है बीटा प्रथम, सी दे रखा मयूर सरवन, डी दे रखा वासुदेव। तो काकतीय वंश का संस्थापक कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बीटा प्रथम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन दे रखा, भारत में कौन सा राज्य खनिज संसाधनों से सर्वाधिक संपन्न राज्य है? मध्य प्रदेश, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, झारखंड। तो इनमें से कौन सा राज्य खनिज संसाधनों में से सर्वाधिक संपन्न राज्य है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर होगा कर्नाटक। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, बक्सर के युद्ध के समय ब्रिटिश सेना का सेनापति कौन था? लॉर्ड वेलेजली, बी दे रखा मीर जाफर, सी दे रखा हेक्टर मुनरो, डी दे रखा रॉबर्ट क्लाइव। तो राइट आंसर क्या होगा? बक्सर के युद्ध के समय ब्रिटिश सेना का सेनापति कौन था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हेक्टर मुनरो। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, अर्जेंटीना का प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? कंटालिया, पेरू, चेको का मैदान या उरुग्वे। तो राइट आंसर क्या होगा? अर्जेंटीना का प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा चेको का मैदान। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, हल्दी घाटी का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? हल्दी घाटी का युद्ध किसके बीच हुआ था? ऑप्शन ए दे रखा है अकबर एवं खेमू के बीच, बी दे रखा है राणा प्रताप एवं अकबर के बीच, सी दे रखा हुमायूं एवं शेरशाह के बीच, डी दे रखा राणा सांगा एवं बाबर के बीच। तो हल्दी घाटी का युद्ध किसके बीच हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा राणा प्रताप एवं अकबर के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था हल्दी घाटी का युद्ध? राणा प्रताप एवं अकबर के बीच। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा थ्री सेकंड्स किस खेल से संबंधित है? मुक्केबाजी से, बास्केटबॉल से, बिलियर्ड से या इनमें से कोई नहीं। तो थ्री सेकंड खेल किस खेल किस खेल से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बास्केटबॉल से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बास्केटबॉल। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न द्वीपों के युग्मों में से कौन सा एक दस अंश जलमार्ग द्वारा आपस में पृथक किया जाता है? ऑप्शन ए दे रखा अंडमान और निकोबार, बी दे रखा निकोबार और सुमात्रा, सी दे रखा मालदीव एवं लक्षद्वीप, डी दे रखा सुमात्रा एवं जावा। तो निम्न द्वीपों के युग्मनों में से कौन सा एक दस अंश जलमार्ग द्वारा आपस में पृथक किया गया है, अलग किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, अंडमान और निकोबार। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा वर्धमान कप किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से, वेट लिफ्टिंग से, शतरंज से या फुटबॉल से? तो वर्धमान कप किस खेल से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वेट लिफ्टिंग से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा वर्ष दो उन्नीस सौ आठ में किसकी अध्यक्षता में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक शाखा लंदन में स्थापित हुई थी? वर्ष 1908 में किसकी अध्यक्षता में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक शाखा लंदन में स्थापित हुई थी? आमिर अली, सैयद हैदर रजा, सी दे रखा सलीम उल्ला, डी दे रखा बिस्मिल्लाह खा। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आमिर अली की में। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है वैश्वीकरण का अर्थ क्या है? वैश्वीकरण का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए दे रखा अर्थव्यवस्था का एकीकरण, बी दे रखा वित्तीय बाजार का एकीकरण, सी दे रखा घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण, डी दे रखा अर्थव्यवस्था के विभिन्न खंडों का एकीकरण। तो वैश्वीकरण का मुख्य अर्थ क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा द्रोणाचार्य पुरस्कार एक वर्ष में अधिकतम कितने व्यक्ति को दिया जा सकता है? एक वर्ष में अधिकतम कितने व्यक्ति को दिया जा सकता है? छह को, पांच को, चार को या सात को? तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पांच। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है अनंतनाग झील किस राज्य में है? ऑप्शन ए दे रखा जम्मू एंड कश्मीर, बी दे रखा राजस्थान, सी दे रखा दिल्ली, डी दे रखा मिजोरम। तो अनंतनाग झील है वह किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा वास्को डिगामा भारत कब आया था? चौदह सौ सत्तानवे में, चौदह सौ अट्ठासी में, चौदह सौ बानवे में या चौदह सौ अट्ठानवे में? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह सौ अट्ठानवे में। वास्को डी गामा भारत कब आया था? चौदह सौ अट्ठानवे में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में निम्न में से किसे नामित किया गया है? ऑप्शन ए दे रखा है खावला अल रोमाथी, बी दे रखा है नोरा अल मात्रोदी, सी दे रखा मेहरू निसा बेगम, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में किसे नामित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा नोरा अल मात्रोसी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा चिल्का झील किस राज्य में है? गोवा में, असम में, अरुणाचल प्रदेश में या ओडिशा में? तो चिल्का झील है वह किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ओडिशा में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? सुभाष चंद्र बोस ने, बी आर अंबेडकर ने, मदन मोहन मालवीय ने या लोहाभाई पटेल ने? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तीनों गोलमेज सम्मेलन में किसने भाग लिया था इनमें से? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा भीमराव अंबेडकर ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा भारत का बड़ा सबसे बड़ा जिला कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? ऑप्शन ए दे रखा लेह, बी दे रखा है कच्छ, सी दे रखा उत्तर कन्नड़ा, डी दे रखा जोधपुर। तो राइट राजस्थान में है जोधपुर, उत्तर कन्नड़ा है कर्नाटक में, कच्छ है गुजरात में, लेह है लद्दाख में। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कच्छ गुजरात भारत का सबसे बड़ा जिला है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा हुसैन सागर झील किस राज्य में है? तमिलनाडु में, तेलंगाना में, गोवा में या आंध्र प्रदेश में? तो हुसैन सागर झील है वह किस राज्य में है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा तेलंगाना में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है भारत में प्रथम हवाई डाक सेवा की शुरुआत कहाँ से कहाँ तक हुई? ऑप्शन ए दे रखा है प्रयागराज से दिल्ली, बी दे रखा है प्रयागराज से बनारस, सी दे रखा है प्रयागराज से मुंबई, डी दे रखा है इलाहाबाद से नैनी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? भारत की प्रथम हवाई डाक सेवा की शुरुआत कहाँ से कहाँ तक हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद से नैनी के लिए। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा, सिडनी, दोहा या सिंगापुर? तो राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कैनबरा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है पूना समझौता किन किन के बीच हुआ था? अंबेडकर और सुभाष चंद्र बोस के, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू के, सी दे रखा है गांधी जी और अंबेडकर के बीच, डी दे रखा है गांधी जी और जवाहरलाल नेहरू के बीच। तो पूना समझौता किन किन के बीच हुआ था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा गांधी जी और अंबेडकर के बीच। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है डॉक्टर अंबेडकर ने किन कौन सी पत्रिका निकाली थी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कौन सी पत्रिका निकाली थी? ऑप्शन ए दे रखा हिंदू, बी मूक नायक, सी दे रखा संवाद कौमुदी, डी दे रखा है बम दर्शन। तो राइट आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मुख्य नायक। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा अंबेडकर जी के पिता का नाम क्या था? राम जी सतपाल, बी दे रखा रामदेव, सी दे रखा रामदास, डी दे रखा रामलाल। तो भीमराव अंबेडकर जी के पिता का नाम क्या था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा रामजी सतपाल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा डॉक्टर अंबेडकर ने वकालत कहाँ से शुरू की? कोलकाता हाई कोर्ट से, मुंबई हाई कोर्ट से, इलाहाबाद हाई कोर्ट से या दिल्ली हाई कोर्ट से? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने वकालत कहाँ से शुरू की थी? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंबई हाई कोर्ट से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा पूना फैक्ट समझौता कब हुआ था? 24 अक्टूबर 1925 को, 24 सितंबर 1932 को, 24 नवंबर 1932 को या 23 नवंबर 1932 को। तो पूना फैक्ट समझौता कब हुआ था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा 24 सितंबर 1932 को हुआ था। पूना फैक्ट समझौता कब हुआ था? 24 सितंबर 1932 को। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा पूना समझौता कौन सी जेल में हुआ था? एरवदा सेंट्रल जेल, बी दे रखा तिहाड़ जेल, सी दे रखा पंजाब जेल, डी दे रखा इलाहाबाद सेंट्रल जेल। तो पूना समझौता कौन सी जेल में हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा Yerwada jail central jail. Correct answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है भारत में पहला सीमेंट कारखाना कब लगाया गया? 1907 में, 1908 में, 1904 में या 1905 में? करेक्ट आंसर क्या होगा इन ऑप्शनों में से? तो भारत का पहला सीमेंट कारखाना लगाया गया था 1904 में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा? फिरोजाबाद किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? सिंदूर उद्योग के लिए, सीमेंट उद्योग के लिए, कांच उद्योग के लिए, मसाला उद्योग के लिए। तो फिरोजाबाद है वह किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा कांच उद्योग के लिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा बंगाल का विभाजन किसने किया था? लॉर्ड वे, वेलेजली ने, बी दे रखा लॉर्ड कर्जन ने, सी दे रखा लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Lord Curzon ने। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा, भारत में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना 1920 ईस्वी में किसके शासनकाल में की गई थी? ऑप्शन ए दे रखा लॉर्ड विलियम बेंटिक, बी दे रखा लॉर्ड लिटन, सी दे रखा लॉर्ड डलहौजी, डी दे रखा Lord Chelmsford sorry Chelmsford. Correct answer क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, संविधान सभा के सदस्य द्वारा संविधान पर कब हस्ताक्षर किया गया? ऑप्शन ए दे रखा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, बी दे रखा 26 जनवरी 1950 को, डी सी दे रखा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, डी दे रखा है 24 जनवरी 1950 को। तो संविधान सभा के सदस्य द्वारा संविधान पर कब हस्ताक्षर किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 24 जनवरी 1950 को। कब किया गया था? 24 जनवरी 1950 को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, ओडोमीटर ऐसा उपकरण है जिसका प्रयोग गाड़ियों में मापने के लिए किया जाता है। क्या मापने के लिए किया जाता है ओडोमीटर का प्रयोग? ईंधन को, चाल को, दिशा को या दूरी को? तो राइट आंसर क्या होगा? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दूरी मापने के लिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? इनमें से कौन सा एक है जो केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? त्रिपुरा, लक्षद्वीप, पुदुचेरी या दमन व दीव। तो इनमें से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? ऑप्शन ए दे रखा मध्य प्रदेश, बी दे रखा उत्तर प्रदेश, सी दे रखा आंध्र प्रदेश, डी दे रखा असम। तो किस भारतीय राज्य की सर्वाधिक सीमा राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश की सीमा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर अवस्थित है? अगरतला, जबलपुर, गांधीनगर या उज्जैन। राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अगरतला। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न नगरों में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? क्वेश्चन क्या है? कौन सा राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? मिजोरम, मणिपुर, झारखंड या त्रिपुरा। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे कहा जाता है। ऑप्शन ए दे रखा है गोंडवाना लैंड, बी दे रखा है जुरेसिक भूखंड, सी दे रखा है इंडियाना, डी दे रखा I R Aryavart. तो राइट आंसर क्या होगा? भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा गोंडवाना लैंड। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा पीर पंजाल श्रेणी निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए दे रखा है अरुणाचल प्रदेश में, बी दे रखा है जम्मू और कश्मीर में, सी दे रखा है पंजाब में, डी दे रखा है उत्तराखंड में। तो पीर पंजाल श्रेणी इनमें से किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा? कोयला के निम्नलिखित प्रकारों में से किस एक में शेष प्रकारों की अपेक्षा अधिक प्रतिशत अंश कार्बन का होता है? ऑप्शन ए दे रखा बिटुमन्स, बी दे रखा एंथ्रासाइट, सी दे रखा लिग्नाइट, डी दे रखा कोक। तो इनमें से किस कोयले के प्रकार में कार्बन की मात्रा अधिक होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एंथ्रेसाइट में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है इनमें से किस में ऑप्टिकल लेंस नहीं होता है? स्टेथोस्कोप, टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप या पेरिस्कोप। तो किसमें इनमें से ऑप्टिकल लेंस नहीं होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टेथोस्कोप में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है साबुन में एंटीसेप्टिक गुण निम्नलिखित मिश्रणों में से एक के कारण पाया जाता है। ऑप्शन ए दे रखा बिथियोनाल, बी दे रखा सोडियम डोडेसिल बेंजीन सल्फेटनेट बिथियोनल, सी दे रखा रेजिन, डी दे रखा सोडियम लोरेल सल्फेट। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बिथियोनल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती है? पंद्रह, उनतीस, बाईस या तैंतीस। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उनतीस। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्न में से कौन सा हार्मोन वृषण की शुक्रजनन नलिकाओं में शुक्राणु जनन में सहायता करता है? इनमें से कौन सा हार्मोन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा F S H hormone. Correct answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? 1942 में, 1901 में, 1935 में या 1921 में? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा 1921 में। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का प्रयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता था? कांसा का, लोहा का, तांबा का या सेलखड़ी का? तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सेलखड़ी का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग के संबंध में क्या सत्य है? ऑप्शन ए दे रखा है यह मूर्तियों और मंदिर दोनों का निर्माण करते थे। बी दे रखा है यह मूर्तियों का निर्माण करते थे, मंदिरों का नहीं। सी दे रखा केवल मंदिरों का निर्माण करते थे, मूर्तियों का नहीं। डी दे रखा यह मूर्तियों और मंदिर दोनों का निर्माण नहीं करते थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के बारे में क्या सत्य है इनमें से? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो फटाफट से कमेंट करके बताइए। और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए, सभी ग्रुपों में शेयर कर दो एक बार। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा यह मूर्तियों का निर्माण करते थे, मंदिरों का नहीं करते थे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? लौह युग की, कांस्य युग की, पूरा पाषाण युग की या नवा पाषाण युग की? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? हड़प्पा सभ्यता है किस युग की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा कांस्य युग की। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? मांडा है वह किस नदी के किनारे स्थित है? रवि नदी के, चेनाब नदी के, सतलज नदी के या सिंधु नदी के? तो किस नदी के किनारे स्थित है मांडा? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चेनाब नदी के। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा सिंधु सभ्यता के घर किसके बनाए जाते थे? पत्थर से, ईंट से, लकड़ी से या बांस से? तो सिंधु घाट सिंधु सभ्यता के घर किसके बनाए जाते थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ईंट से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है पूरे विश्व में सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री बनने का गौरव किसे प्राप्त है? मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह, डॉक्टर मनमोहन सिंह या पीवी नरसिम्हा राव? तो सबसे अधिक उम्र में किसे प्रधानमंत्री बनने का गौरव प्राप्त है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रा, राइट आंसर क्या होगा इसका? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, कौन एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री हुए जिन्हें भारत के सर्वोच्च सम्मान और पाकिस्तान के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा जा चुका है? ऑप्शन ए दे रखा मोहम्मद अली जिन्ना, बी दे रखा जवाहरलाल नेहरू, सी दे रखा लियाकत अली खान, डी दे रखा लाल बहादुर शास्त्री, ई दे रखा मोरारजी देसाई। तो इनमें से एकमात्र ऐसा प्रधानमंत्री कौन हुआ है जो कि भारत के सर्वोच्च सम्मान व पाकिस्तान के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा जा चुका है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे, कौन थे? Lord Macaulay, Sir John Marshall, Lord Clive, ये इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे Sir John Marshall. Correct answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, हड़प्पा के एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। आलमगीरपुर, लोथल, धोलावीर में, कालीबंगा में। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, धोलावीर में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, संविधान अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति के कार्य को संपन्न करने के लिए एक मंत्री परिषद हो, होगी और उसका प्रधान किसे बनाया जाए बनाया गया है? प्रधानमंत्री को, राष्ट्रपति को, कैबिनेट मंत्री को या लोकसभा अध्यक्ष को? तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करता है? राज्यों की विधानसभाओं का, भारतीय जनता का, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का, राजनीतिक दलों का। तो भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतीय जनता का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, भारत की भूमि मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक है। केलीमेर पॉइंट, केप केमोरिन, सी दे रखा इंदिरा पॉइंट, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा केप केमोरिन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व किसके लिए हैं? नीति निर्देशक तत्व किसके लिए भारतीय संविधान में? उच्च न्यायालय के लिए, भारतीय नागरिकों के लिए, सरकार के लिए, राष्ट्रपति के लिए। तो राइट आंसर क्या होगा? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सरकार के लिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन हुए हैं जो कि सबसे सबके सहमति से राष्ट्रपति बनाए गए थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, संजीव रेड्डी या वीवी गिरी। तो भारत के पहले राष्ट्रपति कौन हुए हैं जो सबके सहमति से बनाए गए थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों सबकी सहमति से बनाए गए राष्ट्रपति कौन थे? संजीव रेड्डी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी भी राज्य का संवैधानिक प्रधान किसे माना जाता है? राज्यपाल को, प्रधानमंत्री को, मंत्रिपरिषद को या राष्ट्रपति को? तो किसी भी राज्य का संवैधानिक संवैधानिक प्रधान किसे माना जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राष्ट्रपति द्वारा भारतीय संविधान में संसद में कितने लोगों को मनोनीत करने की व्यवस्था की गई है? बारह, चौदह, दो या चौबीस। तो भारत राष्ट्रपति द्वारा भारतीय संविधान में संसद में कितने लोगों को मनोनीत करने की व्यवस्था की गई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Correct answer क्या हो जाएगा? Option number B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करते हैं? इनमें से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? मुख्यमंत्री की, अल्पसंख्यक आयोग के सदस्य की, भाषा आयोग के सदस्य की या राज्यपाल या उपरोक्त सभी। तो इनमें से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मुख्यमंत्री की नियुक्ति नहीं करता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? ऑप्शन ए दे रखा उन्नीस सौ छप्पन में, बी दे रखा उन्नीस सौ सत्तावन में, सी दे रखा उन्नीस सौ पचपन में, डी दे रखा उन्नीस सौ अट्ठावन में। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर है? जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ पचपन में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, मैगलन अभियान किस ग्रह से संबंधित है? मंगल से, बृहस्पति से, शनि से या शुक्र से? तो मैगलन अभियान किस ग्रह से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बृहस्पति ग्रह से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। सी आई सी आर एर्टेनियम किसका वैज्ञानिक नाम है? मूंग का, चना का, सागवान का या मटर का? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चना का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, भारतीय संविधान में नौवीं सूची अनुसूची नौवीं अनुसूची परिवर्धित हुई? भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्धित हुई। ऑप्शन ए दे रखा है प्रथम संशोधन द्वारा, बी दे रखा है आठवें संशोधन द्वारा, सी दे रखा है नौवें संशोधन द्वारा, डी दे रखा बयालीसवें संशोधन द्वारा। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रथम संशोधन द्वारा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है किस रंग के प्रकाश की ऊर्जा सर्वाधिक होती है? नीला, लाल, काला या सफेद? तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। किस रंग की प्रकाश की ऊर्जा सर्वाधिक होती है? नीले रंग की। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा नींबू निचोड़ने वाली मशीन किस श्रेणी का उत्तोलक है? प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी या इनमें से सभी? तो नींबू निचोड़ने वाली मशीन किस श्रेणी का उत्तोलक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा द्वितीयक श्रेणी। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा इनाम भूमि किसे दिया जाता था? विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को, मस मनसबदार को, पैतृक राजस्व संग्राहक को या कुलीन को? तो इनाम भूमि किसे दिया जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मनसबदार को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है वेनिस यात्री मार्को पोलो के पांड्य राज्य के भ्रमण के समय वहां का शासक कौन था? वहां का शासक कौन था? तो फटाफट से बताइए क्या होगा इसका। माई वर्मन कुलशेखर, बी दे रखा जटावर्मन सुंदर पांडे, सी दे रखा जटावर्मन कुलशेखर, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा माई वर्मन कुलशेखर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निर्मल भारत अभियान कब बनाई गई थी? 2005 में, उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ पचानवे। तो निर्मल भारत अभियान कब चलाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ निन्यानवे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा भारत दुर्दशा नामक प्रसिद्ध कृति किस विद्वान की रचना है? महादेवी वर्मा, सुमित्रा नंदन पंत, भारतेंदु हरिश्चंद्र या स्वामी दयानंद सरस्वती। तो भारत दुर्दशा नामक प्रसिद्ध कृति किस विद्वान की रचना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र की। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा, अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई? राजा राममोहन राय, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी या जवाहरलाल नेहरू। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Mahatma Gandhi द्वारा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता है? फ्रांसीसी क्रांति, अमेरिकी क्रांति, बोल्शेविक क्रांति या चीन की क्रांति। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन की क्रांति, जो कि 1912 में थी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, पिंपरी संबंधित है, किससे संबंधित है? इस्पात उद्योग से, पेंसिलिन उद्योग से, कागज उद्योग से या खाद्य उद्योग से? तो पिंपरी संबंधित है, किससे संबंधित है? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पेनिसिलिन उद्योग से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, दीव एक द्वीप है, दमन के तट पर, गोवा के तट पर, गुजरात के तट पर या महाराष्ट्र के तट पर? तो दीव है वही एक द्वीप है, किसके तट पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा गुजरात के तट पर। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, मनप्रीत सिंह किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन दे रखा है तीरंदाजी, बी दे रखा मुक्केबाजी, सी दे रखा फुटबॉल, डी दे रखा है कबड्डी। तो मनप्रीत सिंह किस खेल से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा कबड्डी से। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? इनमें से, इन ऑप्शनों में से बताना है कि भारत के साथ किस किस अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है। पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान या श्रीलंका। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा नीति आयोग किसके सर्वेक्षणों के आधार पर निर्धनता रेखा के नीचे के लोगों का आकलन करता है? राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन, बी दे रखा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, सी दे रखा भारतीय रिजर्व बैंक, डी दे रखा विश्व बैंक। तो नीति आयोग किसके सर्वेक्षणों के आधार पर निर्धनता रेखा के नीचे के लोगों का आकलन करता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन के आधार पर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, मानव विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है? संयुक्त राष्ट्र संघ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, बी दे रखा विश्व कोष, डी दे रखा अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ। तो मानव विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्व बैंक। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option C. अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, आम आदमी पार्टी का स्थापना कब हुआ था? आम आदमी पार्टी है दो, जो कि दिल्ली में वर्तमान में इसकी सरकार है, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन इधर रखा पंद्रह अक्टूबर 2012, छब्बीस नवंबर 2012, सत्रह दिसंबर 2013 या इनमें से कोई नहीं। तो आम आदमी पार्टी है उसकी स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 26 नवंबर 2012 को। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, भारत का संलग्न क्षेत्र प्रादेशिक जल सीमा के आगे कितनी समुद्री मील की दूरी पर है, दूरी तक है? 12 मील, 24 मील, 100 मील या 200 मील। तो भारत का संलग्न क्षेत्र प्रादेशिक जल सीमा के आगे कितनी समुद्री मील की दूरी पर है? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 24 मील। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस संस्था को विश्व बैंक की उधार ऋण देने वाली खिड़की का खिड़की कहा जाता है? संयुक्त राष्ट्र संघ, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, विश्व बैंक या अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ। तो राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, केरल के समुद्री तट पर कौन सा खनिज नहीं पाया जाता है? केरल के समुद्री तट पर इनमें से कौन सा खनिज नहीं पाया जाता है? मोनाजाइट, थोरियम, जिरकोन या कोयला। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कोयला। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत किस वाद में प्रतिपादित किया था? ऑप्शन ए दे रखा बलवंत राय मेहता बनाम पंजाब सरकार, सॉरी पंजाब राज्य, बी दे रखा अशोक मेहता बनाम केरल राज्य, सी दे रखा केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत किस वाद में प्रतिपादित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, क्रोमाइट उत्पादन में किस राज्य का एकाधिकार है? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा या झारखंड। तो क्रोमाइट उत्पादन में किस राज्य का एकाधिकार है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, जैन मतानुसार उनके अंतिम से एक पहले तीर्थंकर कौन थे? पार्श्वनाथ, ऋषभदेव, महावीर या भद्रबाहु। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पार्श्वनाथ। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? ऑप्शन ए का भाग तीन, बी का सेक्शन चार, सी का भाग बीस, डी का भाग इक्कीस। तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा भाग बीस में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, गुरु नानक के उत्तराधिकारी कौन थे? गुरु अंगद, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन या गुरु अर्गिविंद। राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरु अंगद। गुरु नानक के उत्तराधिकारी कौन थे? गुरु अंगद। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, बोलोमीटर मापन की एक युक्ति है, दाब के, पौधों में वृद्धि के, उसमें विकिरण के या वायु की गति के। तो बोलोमीटर वह मापन की एक युक्ति है, किसकी मापन की एक युक्ति है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊष्मीय विकिरण की। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राष्ट्रकूट काल में राष्ट्र का प्रधान कहलाता था, अर्थात प्रांत का प्रधान कौन कहलाता था? राष्ट्रपति, राष्ट्रीय के, रठिक या विषयपति। तो राष्ट्रकूट काल में राष्ट्र का प्रधान कौन कहलाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसने चिंद्रम के निकट गंगकोंड चोलपुरम बसाया और उसे अपनी राजधानी बनाई? ऑप्शन ए दे रखा है राज राजा फर्स्ट, बी दे रखा राजेंद्र फर्स्ट, सी दे रखा है कोलुतुंग चोल फर्स्ट, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो किसने चिंद्रम के निकट गंगकोंड चोलपुरम बसाया और उसे अपनी राजधानी बनाई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा राजेंद्र फर्स्ट। राइट आंसर क्या होगा? राजेंद्र फर्स्ट। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, संगीत ग्रंथ सतसई के लेखक कौन है? संगीत ग्रंथ है सतसई, उसके लेखक कौन है? बिहारी लाल, श्यामल दास, कृपाराम या सूरदास। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहारी लाल। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, आइस हॉकी के खेल परिसर को क्या कहा जाता है? कोर्स, वेलोड्रोम, रिंक या इरीना। तो आइस हॉकी के खेल परिसर को क्या कहा जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा रिंक। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, आवेग का मात्रक क्या होता है? न्यूटन प्रति सेकंड, न्यूटन, न्यूटन प्रति मीटर, न्यूटन प्रति स्क्वायर।
मीटर स्क्वायर। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आवेग का मात्रक क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन प्रति सेकंड। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, रामचंद्रिका एवं रसिक प्रिया की रचना किसने की थी? शाहजहां ने, केशवदास ने, मंसूर ने या अकबर ने? तो रामचंद्रिका और रसिक प्रिया की रचना किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केशवदास ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? वाटर पोलो होता है खेल, उसमें एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? नौ खिलाड़ी, दस खिलाड़ी, आठ खिलाड़ी या सात खिलाड़ी? तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सात खिलाड़ी। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, बंगाल के किस गवर्नर ने यूरोपियों की तुलना मधुमक्खियों से की थी? अलीवर्दी खान, मुर्शिद कुली खान, सी दे रखा मिर्जापुर, डी दे रखा आलमगीर द्वितीय। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अलीवर्दी खान। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पेरिस में, जिनेवा में, ब्रुसले ब्रुसेल्स में, मनीला में। राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा पेरिस में स्थित है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? अनुसूची आठवीं, नौवीं, दसवीं या ग्यारहवीं? तो राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दसवीं अनुसूची में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा प्रसिद्ध विजय विठल मंदिर जिसके छप्पन तक्षित स्तंभ संगीत में स्वर निकालते हैं कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन ए दे रखा बेलूर में, बी दे रखा श्रीरंगम, सी दे रखा हम्पी, डी दे रखा भद्राचलम। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हम्पी में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सर्वप्रथम किसे दिया गया था? राजीव गांधी खेल पुरस्कार रत्न है वह किसे दिया गया था सबसे पहले? ऑप्शन ए दे रखा विश्वनाथन अंगद, सॉरी विश्वनाथन आनंद, बी दे रखा मंजीत सिंह, सी दे रखा जसपाल राणा, डी दे रखा रमेश पठानिया। राइट आंसर क्या होगा?
इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्वनाथन आनंद को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन ए दे रखा है इस्लाम का प्रचार, बी दे रखा है गजन गजनी साम्राज्य का विस्तार, सी दे रखा मूर्तियों को तोड़ना एवं मंदिरों को लूटना, डी दे रखा मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना। तो राइट आंसर क्या होगा? महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का मुख्य उद्देश्य क्या था इनमें से? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा पूर्व मध्यकाल में विजयालय ने चोल राज्य की स्थापना कब की? 750 ईस्वी में, 846 ईस्वी में, 950 ईस्वी में या 1050 ईस्वी में? करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1050 ईस्वी में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, पगड़ी संभाल जट्टा आंदोलन किस किसने शुरू की थी? पगड़ी संभाल जट्टा आंदोलन किसने शुरू किया था? योगेंद्र सिंह यादव ने, राकेश सिंह टिकैत ने, अखिलेश सिंह यादव ने, सरदार अजीत सिंह ने। तो पगड़ी संभाल जट्टा आंदोलन किसने शुरू किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सरदार अजीत सिंह ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है महाराष्ट्र में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? महाराष्ट्र में लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है? बयालीस, चौंतीस, अड़तालीस या चालीस? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों महाराष्ट्र में लोकसभा की सीटों की संख्या है अड़तालीस। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से भारतीय नौसेना की तीसरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी का नाम बताइए। ऑप्शन ए दे रखा I N S Kalvari, B दे रखा I N S Khanderi, C दे रखा I N S Ankush, D दे रखा I N S Karanj. तो राइट आंसर क्या होगा? भारतीय नौसेना की तीसरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी का नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा I N S Karanj. Correct answer क्या होगा? I N S Karanj. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा अंतर्राष्ट्रीय खुशहाली दिवस कब मनाया जाता है? 19 मार्च को, 20 मार्च को, 21 मार्च को, 22 मार्च को। तो अंतर्राष्ट्रीय खुशहाली दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा 20 मार्च को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। भारत में उड़ान योजना को कब लॉन्च किया गया था? 2015 में, 2016 में, 2017 में या 2020 में? तो भारत में उड़ान योजना को कब लॉन्च किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा 2016 में। करेक्ट आंसर क्या होगा? 2016। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस मुगल शासक के सेनापति में सर्वाधिक हिंदू सेना थी? अकबर, शाहजहां, हुमायूं या औरंगजेब? तो किस मुगल शासक के से, के सेनापति में सर्वाधिक हिंदू सेना थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है। अलकनंदा नदी और भागीरथी नदी का संगम कहाँ होता है? देवप्रयाग में, रुद्रप्रयाग में, विष्णु प्रयाग में या इनमें से कोई नहीं? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, देवप्रयाग में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा मैत्री सेतु किस नदी पर बनाया गया है? गंगा नदी पर, गोदावरी नदी पर, फैनी नदी पर या सिंधु नदी पर? तो मैत्री सेतु है वह किस नदी पर बनाया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा फैनी नदी पर। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, चितवन घाटी कहाँ है? श्रीलंका में, नेपाल में, भूटान में या भारत में? तो चितवन घाटी है वह कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा नेपाल में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य मंडल के नव लेखन तेज पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन इधर रखा है सत्यजीत घोष को, बी इधर रखा सुमित सौमित्र चटर्जी को, सी इधर रखा सुमित सुदन को, डी इधर रखा इनमें से कोई नहीं। तो हिंदी साहित्य मंडल के नव लेखन तेज पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सुमित सूदन को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध कार्बनिक पदार्थ है। ऑप्शन इधर रखा है सेल्यूलोज, बी इधर रखा नाइलॉन, सी इधर रखा ग्लूकोज, डी इधर रखा कार्बोहाइड्रेट। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सेल्यूलोज। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है सेंट्रल ड्रग रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? सेंट्रल ड्रग रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? लखनऊ में, हैदराबाद में, कोलकाता में या नई दिल्ली में? तो केंद्रीय ड्रग रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है किसी राज्य में नगरपालिका का सीमा क्षेत्र अनुसूचित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सक्षम है? संबंधित राज्य का राज्यपाल, भारत के राष्ट्रपति, संबंधित राज्य का मुख्यमंत्री या राज्य विधानमंडल। तो किसी राज्य के नगरपालिका का सीमा क्षेत्र अधिसूचित करने के लिए कौन सक्षम है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा संबंधित राज्य का राज्यपाल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दे रखा है संयुक्त सैन्य अभ्यास सिटमैक्स 2020 में निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल नहीं था? ऑप्शन ए दे रखा ताइवान, बी दे रखा है सिंगापुर, सी दे रखा है भारत, डी दे रखा है थाईलैंड। तो राइट आंसर क्या होगा? सिटमैक्स 2020 में कौन शामिल नहीं था इनमें से संयुक्त सैन्य अभ्यास में? राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ताइवान। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है लाइफ डिवाइन के लेखक कौन है? स्वामी शिवानंद, बी दे रखा राजेंद्र प्रसाद, सी दे रखा सचिंद्र सान्याल, डी दे रखा अरविंद घोष। तो लाइफ डिवाइन के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर बताइए क्या होगा, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अरविंद घोष। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दे रखा है प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहते हैं? लॉर्ड हेस्टिंग्स को, बी दे रखा है लॉर्ड ओकलैंड को, सी दे रखा चार्ल्स मेटकॉफ को, डी दे रखा वारेन हेस्टिंग्स को। राइट आंसर क्या होगा? प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहते हैं? राइट आंसर हो जाएगा option number C, Charles Metcalfe को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा अनहैप्पी इंडिया, अनहैप्पी इंडिया के लेखक कौन है? सुभाष चंद्र बोस, वी डी सावरकर, लाला लाजपत राय, जवाहरलाल नेहरू। तो अनहैप्पी इंडिया के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा प्रसिद्ध पुस्तक जंगल बुक किसने लिखी थी? प्रसिद्ध पुस्तक है जंगल बुक, उसको किसने लिखी थी? भास्कराचार्य, रुडयार्ड किपलिंग, सी दे रखा एस एस रंधावा, डी दे रखा ई एम फोस्टर। तो जंगल बुक किसने लिखी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा रूडयार्ड किपलिंग। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? रूडयार्ड किपलिंग ने लिखी थी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है राज तरंगिनी नामक प्रसिद्ध कृति के रचनाकार कौन है? राज तरंगिनी नामक प्रसिद्ध कृति के रचनाकार कौन है? कलहण, कामंदक, पाणिनि, कालिदास। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, कलहण। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? इनमें से, इन ऑप्शनों में से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? ऑप्शन दे रखा है रघुवंशम, बी दे रखा कुमार संभवम, सी दे रखा मुद्रा राक्षस, डी दे रखा अभिज्ञान शाकुंतलम। तो इनमें से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा मुद्रा राक्षस। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यह कालिदास की रचना नहीं है। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा, भारत ने किस देश को 100 करोड़ रुपए का गश्ती पोत पी एस जोरोस्टर उपहार में दिया है? नेपाल, सेशेल्स, जापान या चीन? करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सेशेल्स को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, निम्नलिखित में से कौन सी धातु हाइड्रोजन के उत्पादन के लिए पानी के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है? ऑप्शन ए दे रखा लिथियम, बी दे रखा है कैडमियम, सी दे रखा है पोटेशियम, डी दे रखा है सोडियम। तो इनमें से कौन सी धातु हाइड्रोजन के उत्पादन के लिए पानी के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कैडमियम। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, ठोस अवस्था में विद्युत धारा का चालन करने वाला पदार्थ कौन सा है? हीरा, सोडियम क्लोराइड, आयोडीन, ग्रेफाइट। तो ठोस अवस्था में विद्युत धारा का चालन करने वाला पदार्थ कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी अपने अपने शिकार को पकड़ने के लिए अल्ट्रासोनिक ध्वनि का उपयोग करता है? चमगादड़, बाज, कुत्ते या बिल्ली। तो इनमें से कौन सा प्राणी है जो अपने शिकार को पकड़ने के लिए अल्ट्रासोनिक ध्वनि का उपयोग करता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा चमगादड़। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक परमाणु घड़ी किसके संक्रमण पर आधारित होती है? एल्यूमिनियम, सोडियम, कैल्शियम या मैग्नीशियम। करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, लकड़ी के आसवन द्वारा तैयार शराब है। लकड़ी के आसवन के द्वारा शराब तैयार है। ऑप्शन ए दे रखा प्रोपाइल अल्कोहल, बी दे रखा ग्लिसरॉल, सी दे रखा मिथाइल अल्कोहल, डी दे रखा एथिल अल्कोहल। तो लकड़ी के आसवन द्वारा कौन सी शराब तैयार की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा मिथाइल अल्कोहल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, मल शोधन में विघटन टंकी का कार्य होता है। ऑप्शन ए दे रखा जल सामग्री निकालना, बी दे रखा मल जल में वायु प्रसारित करना, सी दे रखा निलंबित ठोस को निकालना, डी दे रखा है मल जल को कीटाणु रहित करना। तो मल शोधन में विघटन टंकी का कार्य क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निलंबित ठोस को निकालना। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, कुलिस ट्यूब का प्रयोग किसके निर्माण के लिए किया जाता है? एक्सरे किरणें, गामा किरणें, रेडियो तरंगे, सूक्ष्म तरंगे। तो कुलिंग कुलिस ट्यूब का प्रयोग किसके निर्माण के लिए किया जाता है? Coolidge tube. राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा एक्सरे किरणें के लिए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, गोल्डन गर्ल एवं उड़न परी के नाम से किसको जाना जाता है? गोल्डन गर्ल वो उड़न परी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन दे रखा पीटी उषा, बी दे रखा सैनी अब्राहम, सी दे रखा के एम बीनामोल, डी दे रखा सुनीता रानी। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पीटी उषा को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? पीटी उषा को गोल्डन गर्ल व उड़न परी के नाम से जाना जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, टर्मिनेटर के नाम से जाने जाते हैं। टर्मिनेटर के नाम से किसको जाना जाता है? हरभजन सिंह को, शेन वार्न को, मुरली कार्तिक को या अनिल अनिल कुंबले को? तो टर्मिनेटर के नाम से किन्हें जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा हरभजन सिंह को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, भारत का फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? मिल्खा सिंह को, जोगिंदर सिंह को, अजीत पाल सिंह को, मो, मोहिंदर सिंह को। तो भारत का फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा मिल्खा सिंह को। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। एक्सरे किरण की खोज किसने की थी? रोएंटजन ने, रीडर ने, न्यूटन ने या इनमें से कोई नहीं? तो एक्सरे की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक्स किरण की खोज की थी रोएंटजन ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, पराबैंगनी किरणों की खोज किसने की थी? पराबैंगनी किरणों की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए दे रखा है रीडर ने, मार्कोनी ने, न्यूटन ने या रीटर ने। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा रीटर ने। पराबैंगनी किरणों की खोज किसने की थी? रीटर ने। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, दीर्घ रेडियो तरंग की खोज किसने की थी? दीर्घ रेडियो तरंग की खोज किसने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन दे रखा विक्रम ने, बी दे रखा बेकुरल ने, सी दे रखा मार्कोनी ने, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो दीर्घ रेडियो तरंग की खोज किसने की थी? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्या होगा इसका राइट आंसर है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मार्कोनी ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था? तेईस जनवरी को, अट्ठाईस जनवरी को, अट्ठारह फरवरी को या चौबीस फरवरी को? तो करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से कमेंट करके बताइए।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तेईस जनवरी को हुआ था। कब हुआ था? तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को हुआ था। कब हुआ था? तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को हुआ था इनका जन्म, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए दे रखा बारह जनवरी को, बी दे रखा अट्ठारह फरवरी को, सी दे रखा चौदह अप्रैल को, डी दे रखा है तेईस जनवरी को। तो भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को। कब हुआ था? चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को इनका जन्म हुआ था। और दोस्तों अगर इनकी मृत्यु की बात करें तो छह दिसंबर छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को इनकी मृत्यु हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है बंकिम चंद चटर्जी का जन्म कब हुआ था? बंकिम चंद चटर्जी का जन्म कब हुआ था? सोलह मई को, सात मई को, नौ मई को या छब्बीस जून को? इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट से कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छब्बीस जून को। कब हुआ था? छब्बीस जून को। आपको कमेंट बॉक्स में ये टाइप करके बताना है कि इनकी साल क्या थी, जन्म साल क्या थी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजा राम मोहन राय का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए दे रखा है चौदह अप्रैल को, बी दे रखा है बाईस मई को, सी दे रखा है पंद्रह जनवरी को, डी दे रखा है बाईस अप्रैल को, ई दे रखा है उनतीस फरवरी को। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बाईस मई को। इनका जन्म कब हुआ था? राजा राम मोहन राय का बाईस मई को। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है दो अक्टूबर को किसका जन्म दिवस मनाया जाता है? महात्मा गांधी को, लाल बहादुर शास्त्री का, ए और बी दोनों का, या इनमें से कोई नहीं। तो दो अक्टूबर को किसका जन्म दिवस मनाया जाता है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों का, अर्थात महात्मा गांधी जी का और लाल बहादुर शास्त्री जी का, दोनों का दो अक्टूबर को जन्म दिवस मनाया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म दिवस कब मनाया जाता है? इकतीस अक्टूबर को, तीस अक्टूबर को, सात नवंबर को, या इनमें से कोई नहीं। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन कब मनाया जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इकतीस अक्टूबर को। कब मनाया जाता है? इकतीस अक्टूबर को। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में इंग्लैंड में आयोजित विश्व कप की विजेता टीम कौन है? भारत, वेस्ट इंडीज, श्रीलंका या पाकिस्तान। तो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में इंग्लैंड में आयोजित विश्व कप की विजेता टीम कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये भारत। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन है एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? चीन, मालदीव, सिंगापुर या जापान। तो एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? कनाडा, ब्राजील, अर्जेंटीना या इनमें से कोई नहीं। तो दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर हो जाएगा ब्राजील। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे छोटा शहर कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया, मेयोटो, नोरू या सेंट पीरे। करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा नोरू। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे छोटा शहर कौन सा है? नोरू। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एशिया महाद्वीप का सबसे छोटा देश कौन सा है? बहरीन, अफगानिस्तान, बांग्लादेश या मालदीव। तो एशिया महाद्वीप है, इसका सबसे छोटा देश कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा मालदीव। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? कनाडा, ग्रीनलैंड, क्यूबा या मैक्सिको। राइट आंसर क्या होगा? जल्दी कमेंट कीजिए क्या होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा कनाडा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है यूरोप महादेश का सबसे छोटी सिटी कौन सी है? यूरोप महाद्वीप का, या महाद्वीप है, यूरोप महाद्वीप का सबसे छोटी सिटी कौन सी है? वेटिकन सिटी, बर्लिन सिटी, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा वेटिकन सिटी। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है प्रशांत महासागर की गहराई कितनी है? प्रशांत महासागर है उसकी गहराई कितनी है? ऑप्शन ए दे रखा है एक लाख दस हजार दो सौ पैंसठ किलोमीटर, बी दे रखा है आठ पॉइंट तीन सौ बानवे किलोमीटर, सी दे रखा है ग्यारह हजार बाईस किलोमीटर, डी दे रखा है बारह हजार तेईस किलोमीटर। तो राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रशांत महासागर की गहराई कितनी है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ग्यारह हजार बाईस किलोमीटर है। प्रशांत महासागर की गहराई कितनी है? ग्यारह हजार बाईस किलोमीटर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा है गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? सुभाष चंद्र बोस ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने, जवाहरलाल नेहरू ने या सरदार वल्लभ भाई पटेल ने? तो गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर ने। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दे रखा है महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दिया? जवाहरलाल नेहरू के ने, मोतीलाल नेहरू ने, सुभाष चंद्र बोस ने या राजेंद्र प्रसाद ने? तो राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी थी महात्मा गांधी को?
राइट आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस ने। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने लिखी थी? स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी, दीनदयाल उपाध्याय, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने दिया? महात्मा गांधी ने, वल्लभ भाई पटेल ने, राजा राममोहन राय ने, अली जिन्ना ने। तो राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने दी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी है? अकबर ने, हुमायूं ने, अकबर द्वितीय ने, बाबर ने। तो राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर द्वितीय ने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है न्यू मूर द्वीप स्थित है हिंद महासागर में, अरब सागर में, प्रशांत महासागर में या बंगाल की खाड़ी में। तो न्यू मूर द्वीप कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बंगाल की खाड़ी में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है केंद्रीय बैंस अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में, हिसार में, मुंबई में, इज्जत नगर में। राइट आंसर क्या होगा? केंद्रीय बैंस अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा हिसार में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है डेल्टा की आकृति कैसी होती है? वृत्ताकार, वर्गाकार, त्रिभुजाकार या आयताकार। तो डेल्टा होता है उसकी आकृति कैसी होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा त्रिभुजाकार होती है। डेल्टा की आकृति कैसी होती है? त्रिभुजाकार। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है मसालों की रानी किसे कहते हैं? हींग को, लौंग को, इलायची को या केसर को। तो मसालों की रानी किसे कहते हैं? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा इलायची को कहते हैं। मसालों की रानी किसे कहते हैं? इलायची को। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है बोमडिया दर्रा किस राज्य में स्थित है? सिक्किम में, नागालैंड में, असम में, अरुणाचल प्रदेश में। तो बोमडिया दर्रा किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करना। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.